Incomplete dominance का बेसिक कॉन्सेप्ट हम समझेंगे। तो सबसे पहले अगर मेंडल की बात माने तो मेंडल ने कहा कि भाई हर जो करेक्टर है वो पेयर ऑफ एलील्स से कंट्रोल होता है, जिसमें से एक जो एलील रहेगा वो डोमिनेंट होता है और जो दूसरा रहेगा वो recessive होता है। यानी जब हेट्रोजाइगस कंडीशन है उस समय जो एलील अपना हंड्रेड परसेंट एक्सप्रेशन दे रहा है वो dominant allele है, और जो अपना एक्सप्रेशन नहीं दे पा रहा है, जिसके एक्सप्रेशन को मास्क कर दिया गया है, वो recessive allele है। इसके बाद अगर हम बात करें incomplete dominance की, तो इसके बाद जो एक्सपेरिमेंट हुए उसमें पाया गया कि जो एफ वन जनरेशन है उसका जो फिनोटाइप है वो दोनों पेरेंट्स में से किसी के साथ भी नहीं मिला और उन दोनों के बीच का कोई फिनोटाइप था। यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए समझें कि भाई जो डॉग फ्लावर है या फिर एंटी राइनियम प्लांट जो है उसका फ्लावर कलर दो कलर का जो है फ्लावर उसमें मिलता है, एक रेड कलर होता है और एक जो है वाइट कलर होता है। जो ये फ्लावर कलर का जो जीन है वो एक जीन कैपिटल आर है, जो एक जीन जो है वो कैपिटल आर है और दूसरा जीन जो है वो स्मॉल आर है। कैपिटल जी अगर होमोजाइगस कंडीशन में है, सॉरी कैपिटल आर अगर होमोजाइगस कंडीशन में है तो उसका कलर रेड होगा और small R small R homozygous है तो इसका कलर जो है वाइट होगा। तो इन दो प्लांट्स को क्रॉस जब किया तो एफ वन जो है वो कैपिटल आर और स्मॉल आर आई है। अगर हम यहाँ पर मेंडेलियन कॉन्सेप्ट लगाएं तो जो आर जो है वो कम्प्लीटली डोमिनेटिंग है स्मॉल आर के ऊपर, तो इसका कलर जो है रेड आना था, लेकिन एक्सपेरिमेंट के दौरान ऐसा नहीं हुआ। जो भी कलर आए वो सभी पिंक कलर के आए। पिंक कलर के क्यों आए हैं? क्योंकि ये जो आर जीन है वो स्मॉल आर जीन के ऊपर कम्प्लीटली डोमिनेटिंग नहीं है, ये अपना एक्सप्रेशन पूरी तरह से नहीं दे पा रहा है in the presence of small R. यही आप NCERT में भी पढ़ सकते हैं कि जो मेन रीजन है आपके incomplete dominance का वो ये है कि R was not completely dominant over the small R. इसका मतलब अगर कैपिटल आर स्मॉल आर रहेगा उस केस में जो कलर है वो पिंक आएगा। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो incomplete dominance है इसमें एफ टू जो आएगी उसके अंदर फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो दोनों सेम रहेंगे। एक जो है टोटल चार हैं, चार में से एक जो है वो रेड कलर का प्लांट है, दो जो है वो पिंक कलर के प्लांट है और एक है वाइट कलर का। और इसी प्रकार कैपिटल आर कैपिटल आर का नंबर एक है, कैपिटल आर स्मॉल आर का नंबर दो है और स्मॉल आर स्मॉल आर का नंबर एक है। तो one is to two is to one जो है incomplete dominance के अंदर आता है। अब अगर हम बात करें codominance, तो codominance और incomplete dominance दोनों मिलते जुलते हैं। ध्यान रखना है codominance में मैं बात कर रहा हूँ कि इनकम्प्लीट अगर dominance की बात करें तो उसमें एक जो एलील है वो दूसरे के ऊपर कम्प्लीटली डोमिनेटिंग नहीं था, अपना थोड़ा बहुत एक्सप्रेशन ही दे पा रहा था। और जो एफ वन जो आई थी वो दोनों पेरेंट्स में से किसी के साथ भी नहीं मिल रही थी। लेकिन codominance के अंदर क्या होता है, जो एफ वन जो होती है दोनों पेरेंट्स से ही मिलती है।
यानी अगर हम बात करें, मान लीजिए कोई जीन है जो ब्लड ग्रुप को कंट्रोल कर रहा है, तो ब्लड ग्रुप को कंट्रोल करने वाले तीन एलील्स होते हैं, एक आई ए है, एक आई बी है और एक स्मॉल आई है। जो आई ए है ये एक शुगर के लिए कोड करता है, आई बी जो है उसी शुगर की थोड़ी सी डिफरेंट फॉर्म है। तो फिर जो आई ए जीन है वो इक्वल रहता है आई बी जीन के, यानी कि जब ये दोनों साथ प्रेजेंट हैं तो ये अपना 50-50% एक्सप्रेशन देंगे। लेकिन स्मॉल आई जो है वो recessive है, जब भी स्मॉल आई रहेगा तो वहाँ पर कोई भी शुगर नहीं बनेगी। तो यहाँ पर incomplete dominance कहाँ दिखेगा, जब पेरेंट वन जो है उसके पास आई बी जीन है और पेरेंट टू के पास आई ए जीन है। जब फर्टिलाइजेशन हुआ तो एक पेरेंट से आई ए आया, दूसरे से आई बी आया, तो आई ए और आई बी दो एलील्स आए हैं। तो अगर यहाँ पर मेंडल की बात माने तो इनमें से कोई एक जो है dominant होना चाहिए और कोई दूसरा जो है recessive होना चाहिए। और यहाँ पर सिर्फ या तो ब्लड ग्रुप ए ही आना था या तो बी ही आना था, जो dominant रहता वही आता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आई ए से जो है ब्लड ग्रुप आया ए और आई बी से जो है वो आया बी, इसका मतलब ए बी, इसका मतलब जो आरबीसी है उसकी मेम्ब्रेन के ऊपर टाइप ए शुगर भी आई है और टाइप बी शुगर दोनों ही शुगर आई हैं। तो इसका मतलब जो आई ए जीन है उसने भी अपना एक्सप्रेशन दिया 50% और आई बी जो है उसने भी अपना 50% एक्सप्रेशन दिया। यानी जब एफ वन जो है उसके अंदर जो पेरेंट्स है उसका 50-50% एक्सप्रेशन आ रहा है, वो तो उसको कहा codominance. Codominance में एफ वन दोनों पेरेंट्स से मिलती है और incomplete dominance में दोनों में से किसी से भी नहीं मिलती, दोनों के बीच की होती है। तो ये बहुत बड़ा जो है डिफरेंस है। यदि आप चाहते हैं कि इस दोनों टॉपिक्स को हम डिटेल में कवर करें तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपको अलग से दोनों के टॉपिक्स के बेसिक कॉन्सेप्ट और डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन के वीडियो बना देंगे।